नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है free ki pathshala में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये वीडियो है allahabad high court जो DRIVER EXAM हुआ था 2022 में, तो उस एग्ज़ाम में कौन-कौन से टॉपिक से पेपर बना था उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और मैं 2022 का ही पेपर इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ क्योंकि NTA के द्वारा 2022 का ही पेपर कराया गया था और वही NTA इस बार 2024 का भी पेपर कराएगी। उसके पहले जो 2017 में जो वैकेंसी आई थी, जो 2018 में जो वैकेंसी आई थी, उसको NTA ने नहीं कराया था। तो एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी जो है बदल चुकी है, तो इस वजह से हम 2022 के ही पेपर पे फोकस करेंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जो लोग इस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो DRIVER वाले ही हों, चाहे ग्रुप सी वाले हों, चाहे स्टेनो वाले हों या फिर चाहे ग्रुप डी वाले हों, क्योंकि लगभग लगभग सभी का सिलेबस सेम है। तो हो सकता है कि जो क्वेश्चंस वही एजेंसी बनाएगी, NTA एजेंसी ही पेपर सेट करेगी, तो कुछ टॉपिक्स ऐसे होंगे कि जो दोनों में रिपीट होंगे, मतलब सॉरी चारों में, जो चारों पोस्ट हैं आपके DRIVER, group C, group D और स्टेनोग्राफर, कुछ टॉपिक्स ऐसे होंगे जो कि रिपीट नहीं करेंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आपको यही कहूँगा कि आप लोग सभी वीडियो, जो चारों ही जो वीडियो हैं उनको देखिएगा, जिस पे मैंने टॉ-, टॉपिक वाइज पेपर का डिस्कशन किया है। और मैं दावे के साथ ये भी कह सकता हूँ कि अगर आपने इतना कर लिया, इतने टॉपिक्स को आपने कर लिया, तो आपका रिटन एग्ज़ाम हर हाल में क्लियर हो जाएगा। क्योंकि फ्रेंड्स, मैंने भी 2018 एंड 2022 में, 2018 में जूनियर असिस्टेंट में मैंने फाइनल सिलेक्शन लिया था और 2022 में मैंने स्टेनो और जूनियर असिस्टेंट दोनों का ही एग्ज़ाम दिया था और दोनों में ही मैंने क्वालिफाई किया था। लेकिन चूँकि मेरा सिलेक्शन कहीं और हो गया था, तो फिर इस कारणवश मैंने आगे का जो टाइपिंग और जो स्टेनो का एग्ज़ाम था 2022 का वो नहीं दिया, और जिससे कि किसी मेरे भाई बहन की सीट ख़राब ना हो। चलिए, तो आज का हम वीडियो शुरू करते हैं। और मैं आपसे ये भी कहूँगा कि पूरे वीडियो को अच्छे से देखिएगा, अच्छे से समझिएगा, जिससे कि कोई टॉपिक ऐसा ना हो कि जो आपसे छूट जाए और उसी से पेपर बन जाए। और एक और बात आप ये जान लीजिए कि 100 नंबर का जब पेपर आता है तो आपको 100 में से 100 तो लाने नहीं हैं, 100 में 100 आएगा ही नहीं जल्दी किसी का। रही बात कट ऑफ जो जाता है, कट ऑफ कितना, अगर ग्रुप डी की बात करें तो पचासी नंबर, नब्बे नंबर, तो इसी के साथ माइनस मार्किंग भी तो नहीं है इसमें, तो माइनस मार्किंग भी नहीं है, तो आप अटेम्प्ट तो सारे क्वेश्चन करेंगे, लेकिन आपको नब्बे क्वेश्चन कम से कम सही करके आने हैं और वो नब्बे क्वेश्चन ये जो टॉपिक्स मैं बताऊंगा उससे लगभग लगभग मिल जाएंगे। तो आप चारों जो वीडियोज हैं, DRIVER का, स्टेनो का, ग्रुप सी और ग्रुप डी, अभी मैं DRIVER वाला डिस्कस कर दे रहा हूँ, इसके बाद मैं ग्रुप डी, ग्रुप सी सभी डिस्कस करूँगा। तो उन सबको देखिएगा, जिससे कि हर एक टॉपिक, कौन-कौन से टॉपिक को NTA टच कर रहा है वो आपको समझ में आ सके। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे कि जीके के टोटल सौ प्रश्नों में से कितने क्वेश्चन आए थे। तो जीके के आए थे टोटल चौबीस प्रश्न। कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे? तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो कौन सा है? पॉलिटी का जो टॉपिक है, पॉलिटी से आए थे दो, हिस्ट्री से भी आए थे दो, एक मॉडर्न का था और एक मेडिवल का था। हिस्ट्री से दो क्वेश्चन आए थे। अगर बात करें इन्वायरमेंट से तो तीन क्वेश्चन आए थे। एक क्वेश्चन जो तो इन्वायरमेंट का जो कोर टॉपिक है उससे आया था, बाकी इंडेंजर्ड स्पेसीज जो होते हैं, वनरेबल इंडेंजर्ड स्पेसीज के बारे में कि कौन-कौन से जानवर जो हैं लुप्त होने वाले हैं, कौन से एक्सटिंक्ट हो गए, तो उन्हीं को मैच करना था, तो ऐसा क्वेश्चन आया था। तो टोटल इन्वायरमेंट से आगे हमारे कितने, तीन, ज्योग्राफी से आए थे दो, डेज एंड थीम्स, तो डेज एंड थीम से टोटल आए थे हमारे एक क्वेश्चन, और मिसलेनियस, मिसलेनियस में देखिए DRIVER रिलेटेड एक क्वेश्चन आया था। DRIVER related in the sense कि एक फोटो था रोड साइन का, उसी को बताना था कि इसका मतलब क्या होता है। तो DRIVER रिलेटेड मिसलेनियस में एक क्वेश्चन, ऑर्गेनाइजेशन से एक क्वेश्चन आया था, उसके बाद डांस फॉर्म से आपके दो क्वेश्चन आए थे और अदर मिसलेनियस से पाँच, तो टोटल आए थे मिसलेनियस टॉपिक से नौ क्वेश्चन। अगर बात करें साइंस की, अब देखिए मिसलेनियस टॉपिक्स का मतलब क्या हो गया कि एब्रीविएशन जैसे फुल फॉर्म्स जो होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर्स वगैरह जहाँ पे हैं वो हो गए, डेज एंड थीम्स हो गए, रिपोर्ट और इंडिसेस हो गए, और भी जो करंट में कुछ चीज़ें चलती हैं, यही सब चीज़ें मिसलेनियस टॉपिक, सेंसस हो गया आपका, ये सब चीज़ें क्या मिसलेनियस के टॉपिक्स हैं। साइंस से हमारे आए थे कितने सवाल, चार सवाल आए थे, और गवर्नमेंट स्कीम से भी एक सवाल आया था। ठीक है दोस्तों, तो टोटल कितने सवाल आए थे, चौबीस प्रश्न। चलिए आगे बात करें। आगे अगर हम बात करें तो जो आपका मैथ और रीजनिंग का जो टॉपिक है, मैथ और रीजनिंग से हमारे आए थे टोटल छब्बीस प्रश्न। अब देखिए मैथ और रीजनिंग को मैं इसलिए एक साथ लेके चल रहा हूँ कि कहने के लिए खाली मैथ आता है, लेकिन इसमें रीजनिंग के भी क्वेश्चंस इन्होंने इंक्लूड कर लिए। तो मिसिंग नंबर से जैसे एक सीरीज दे दे, एक सीरीज दे देगा या फिर एक ट्रायंगल बना देगा या एक स्क्वायर बना देगा और तीन चार नंबर आपको बता देगा और एक नंबर के ऊपर क्वेश्चन मार्क लगा देगा और आपसे पूछेगा कि यहाँ पे कौन सा नंबर आएगा। तो वैसा एक सवाल आया था। कंपाउंड इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट यानी कि चक्रवृद्धि व साधारण ब्याज से एक सवाल। मेंसुरेशन, मेंसुरेशन मतलब कि एरिया जो निकालते, क्षेत्रफल हो गया, वॉल्यूम हो गया, आयतन हो गया, तो इनसे कितने सवाल आए थे? दो सवाल। रेशियो से, अनुपात से आए थे दो सवाल। वर्क, वर्क का मतलब है यहाँ पे टाइम एंड वर्क से मतलब है, ठीक है फ्रेंड्स, टाइम एंड वर्क। तो टाइम एंड वर्क के टोटल कितने सवाल आए थे? एक सवाल आए थे, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। अलजेब्रा से आए थे सात सवाल। अब अलजेब्रा में क्या, जैसे कि ए प्लस बी करके कोई नंबर बता देगा तो ए की वैल्यू पूछ लेगा, या फिर A upon A plus B की वैल्यू क्या होगी। तो इस सब, इस तरह के सवाल कितने आए थे हमारे पास? सात सवाल आए थे। तो ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट हो गया। डेसिमल मतलब कि दशमलव से आपके आए थे एक सवाल। सीरीज, सीरीज जो A P G P arithmetic progression होता है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन होता है, तो उससे आए थे एक सवाल। S C F L C M जो कि एक फेवरेट टॉपिक है इलाहाबाद हाई कोर्ट का, उससे आए थे तीन सवाल। क्योंकि देखिए जो S C F L C M वाला जो टॉपिक है ये काफ़ी आसान टॉपिक होता है और इसके सवाल काफ़ी आसानी से बन भी जाते हैं। प्रॉफिट लॉस एंड डिस्काउंट, इनसे आए थे आपके टोटल चार सवाल। प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट से मतलब कि लाभ हानि और जो बट्टा होता है उससे आए थे टोटल चार सवाल। ट्रिग्नोमेट्री से आए थे एक सवाल। टाइम स्पीड एंड डिस्टेंस से आए थे एक सवाल। और उसके बाद डी I, D I का मतलब है कि डाटा इंटरप्रिटेशन, जो चार्ट दे देगा, चार्ट के बाद उसमें क्या बोलते हैं कि आप एवरेज बताइए क्या है, या फिर जो मैक्सिमम वैल्यू जो है वो क्या है, मीन क्या है इसका, मीडियन क्या है, मोड क्या है, तो उससे आए थे एक सवाल। ठीक है फ्रेंड्स, तो टोटल हमारे आए थे छब्बीस सवाल। तो आप इन टॉपिक्स को अच्छे से क्लियर कर लीजिएगा। अब हम दोस्तों बात करें कि अंग्रेजी इंग्लिश में कितने सवाल आए थे। इसको शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि यदि आप लोग बोलें, अगर आप कमेंट सेक्शन में बताएँ तो मैं इंग्लिश के एंटोनिम सिनोनिम के लिए भी क्लास लेके आता हूँ और उसमें आपको एंटोनिम सिनोनिम, सिनोनिम को रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप बस उसको देख के वीडियो को समझ लीजिएगा और आपके उसमें से अगर मान लीजिए कि पाँच सवाल आते हैं तो चार सवाल तो आसानी से आपके एंटोनिम सिनोनिम के बन ही जाएंगे, क्योंकि उसमें आप ऑप्शंस का एलिमिनेशन वगैरह कई चीज़ें होती हैं, जब आप पेपर सॉल्व करते हैं तो लगाते हैं तो उसमें ऑप्शन भी एलिमिनेट हो जाते हैं। तो देखिए फिल इन द ब्लैंक्स, जैसे कि एक पूरा आपका सेंटेंस दे देगा, उसमें एक बीच में एक जगह खाली जगह छोड़ देगा और उसमें आपको भरना रहता है, तो वो भरने के लिए आर्टिकल हो सकता है ए एंड द, या फिर हेल्पिंग वर्ब, या फिर वर्ब, वर्ब का फॉर्म, तो जो भी चीज़ें वहाँ पे सूटेबल होंगी उसको आपको भरना हो गया, एडजेक्टिव भरने के लिए दे सकता है। तो अगर आप कहेंगे तो मैं इस पे भी एक वीडियो बना दूंगा, जो भी ग्रामर के जो रूल हैं, ग्रामर के जितने भी रूल हैं इंग्लिश में, उसके लिए भी मैं एक क्लास ले आऊँगा। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप कहेंगे, क्योंकि देखिए क्लासेस बनाने में मेहनत काफ़ी लग जाती है, तो देखिए चार सवाल आए थे फिल इन द ब्लैंक से, जिसमें कि वर्ब का फॉर्म पूछा गया था एक में, मतलब करेक्ट वर्ब का फॉर्म, जैसे कि आप सुने होंगे गो वेंट गॉन है, जैसे आ, ई टेट ई टेन है, इस तरीके से। उसके बाद देखिए डायरेक्ट इनडायरेक्ट के हमारे एक सवाल आए थे, एरर सेंटेंस करेक्शन के लिए तीन सवाल आए थे, पैसेज रीडिंग कंप्रहेंशन मतलब कि एक पैसेज दे देगा, एक गद्यांश पूरा अंग्रेजी में दे दिया था उसने और पांच सवाल उससे पूछे थे। तो देखिए पैसेज वाले क्वेश्चन तो आपके गलत होने ही नहीं चाहिए, क्योंकि ये आपको उसी पैसेज में ही पूरा आंसर मिलता है। आप पैसेज को अच्छे से समझिए, पढ़िए और पांचों के पांचों सवाल आप सही करके आइए। तो पैसेज, पैसेज से आगे आपके पांच सवाल, और पैसेज एक पूरा पैसेज दे दिया था, एक पैराग्राफ दे दिया था और उस पैराग्राफ में ही पांच फिल इन द ब्लैंक्स दे दिए थे। तो उसमें आ, जो हमको शब्दों को भरना था तो उसके लिए भी पांच सवाल आए थे। तो अगर आप देखिए फिल इन द ब्लैंक्स के कितने सवाल हो गए टोटल, चार इधर और पांच इधर, तो टोटल हो गए नौ। चलिए आगे बात करें तो स्पेलिंग एरर, स्पेलिंग एरर से दो सवाल आए थे। जैसे स्पेलिंग मतलब करेक्ट स्पेलिंग किसी भी शब्द की क्या है, जैसे ग्रामर ही मान लीजिए G R A double M A R लिखा है तो वो तो करेक्ट होगी। अब आपको उसी ऑप्शन में एक दे देगा G R A M A R, तो आपको छांटना है कि कौन सा करेक्ट स्पेलिंग, तो उससे आए थे दो सवाल। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन यानी कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द अगर हिंदी में बोलूँ तो वो आए थे हमारे पास दो सवाल। ईडियम और फ्रेजेस मुहावरे जो अंग्रेजी के होते हैं उनसे आए थे दो सवाल, और एंटोनिम सिनोनिम से आए थे एक सवाल। ठीक है दोस्तों, तो टोटल आपके आ गया इंग्लिश से कितने हो गए, पच्चीस सवाल। आगे बात करें, आगे देखिए दोस्तों हिंदी से, हिंदी में देखिए सवाल आने हैं पच्चीस, टॉपिक इन्होंने पूछ लिए हैं तकरीबन अट्ठारह। तो अच्छे से इसको समझिएगा और कोशिश करिए कि हर एक टॉपिक आप कंप्लीट कर लें। तो अपठित गद्यांश वही जैसे इंग्लिश में था उसी तरीके से यहाँ पे भी एक पूरा पैसेज दे दिया जाएगा और उसी में से आपको आंसर ढूंढ के बताना रहता है। उससे आए थे पांच सवाल। रिक्त स्थान भरने के लिए फिल इन द ब्लैंक्स सही शब्द को भरने के लिए एक सवाल आया था। क्रिया विशेषण टॉपिक से एक सवाल आया था। अलंकार से एक सवाल आया था और मुहावरे से दो सवाल आए थे। वाक्य रूपांतरण मतलब वाक्य को चेंज करना था, सेंटेंस को चेंज करना था, उससे आए थे हमारे एक सवाल। अव्यय, अव्यय में निपात से आए थे एक सवाल। अब देखिए निपात क्या होते हैं, निपात होते हैं कि अगर हमको किसी भी बात में जोड़ देना हो किसी बात के लिए तो जो शब्द का हम यूज करते हैं उसको क्या कहते हैं, निपात कहते हैं। अगर आप कहेंगे तो मैं हिंदी के भी क्लासेस ले आऊँगा फ्रेंड्स, लेकिन जब आप कहेंगे तभी, क्योंकि वैसे बनाने का कोई मतलब नहीं है कि अगर मैं मेहनत भी करूं और मेरी मेहनत सफल ना हो। समास से आए थे एक सवाल, कारक से आए थे एक सवाल, वर्तनी से आए थे एक सवाल, लिंग स्त्रीलिंग पुल्लिंग मतलब कि जैसे पहाड़ का स्त्रीलिंग क्या होगा, पहाड़ कौन सा लिंग है, तो उससे आए थे एक सवाल। नदी कौन सा लिंग है। उपसर्ग प्रत्यय से आए थे आपके दो सवाल, पर्यायवाची से आए थे दो सवाल, विलोम शब्द से आए थे एक सवाल, काल यानी कि अंग्रेजी में बोलते टेंस, तो वर्तमान भूत भविष्य उसमें से आए थे आपके एक सवाल, सर्वनाम टॉपिक से आए थे एक सवाल, विशेषण से आया था एक सवाल, और शब्द जो टॉपिक है भाषा का टॉपिक, जिसमें आपके स्वर, व्यंजन, वाक्य, ये सब चीज़ें जो होती हैं उनसे भी आया था एक सवाल। सो फ्रेंड्स, जैसा कि ये वीडियो अब यहाँ पे कंप्लीट हो रहा है, यदि आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछिएगा। और इसके बाद आने वाली और जो भी वीडियोज हैं ग्रुप सी, ग्रुप डी और स्टेनो वाली, तो उनको भी आप ज़रूर देखिएगा, जिससे कि आपको काफ़ी होलिस्टिक वे में आपको पता चल जाए कि कौन-कौन से टॉपिक है जो NTA जो एग्ज़ाम में इसमें पूछेगा। और मैं, मेरी कामना है जो भी लोग मेरे चैनल से अपनी तैयारी में हेल्प ले रहे हैं तो उनका सिलेक्शन किसी भी हाल में हो, अगर आप कर लेंगे तो मैं श्योरिटी के साथ कह सकता हूं कि आपका सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि आपको कट ऑफ से ऊपर रहना है, फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आना है। तो ऐसा नहीं कि आपको पूरे मुझसे पूरे नंबर लाने, हंड्रेड परसेंट लाने हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप ये बात दिमाग में रखें। और देखिए एक और बात, एग्जाम के लिए टाइम नहीं है आपके पास, तो अच्छे से तैयारी करिए। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि आने वाली सभी वीडियोज़ के आपको नोटिफिकेशंस मिल जाएँ। साथ ही साथ वीडियो को शेयर करिएगा, जिससे कि आपके और जो भाई बहन हैं उनकी भी हेल्प हो सके। तो दोस्तों thank you and stay tuned.